हेलो फ्रेंट्स आज मैं बात करने वाला हूँ एमले डिकेंसन के दुरा लिखी गई कभीता I am nobody who are you की जहां तक मैं बात करूँ एमले डिकेंसन की वो एक American poet और उनका जन्म 1830 और उनका मिर्तिव 1886 में हुआ था एमले डिकेंसन सुर्वास से ही एकांट प्रिया लड़की थी और इसलिए उनके सिक्षा की सभी सुवधाय होते हुए भी उनका जो सिक्षा था वो कभी व्यापक नहीं हो सका और वैसे भी घर छोर कर कहीं जाना वो पसंद नहीं करती थी वो लोगों के बीच रहने के तुला में वो अपने को काफी वो सिमित कर रखी थी साथी वो अकेले रहना या एकांट में रहना उन्हें काफी पसंद था और जहां तक मैं बात करूं इस कविता में या बिल्कुल ही असपस्ट है कि वो अपने जीवन काल में वो कितना एकांट थी और यही वज़ा है कि उनके एकांट का यही फल था कि उनके जीवन काल में कोई पहचान, कोई परसिद्धी नहीं था उनके पास यहां पर वो कहती है कि I am nobody, who are you? यहां पर वो अपने बाड़े में बताई कि मैं कोई भी नहीं हूँ अपने उत्तेजना को इस बात को लेकर वो उत्तेजित है कि वो कोई भी नहीं है, उनके पास कोई पहचान नहीं है, कोई ख्याती नहीं है और आप देख सकती हो कि यहां पर mark of exclamation यूज किया गया है, तो यहां पर वो अपने उत्तेजना को यहां पर वो बताई है कि वो कोई भी नहीं है और आगे जिस परसन से वो मिल रही है, उससे वो सवाल करती है कि who are you, तुम कोन हो, are you nobody too, क्या तुम भी कोई भी नहीं हो तो हम दोनों के बीच एक जोड़ी है कि कावितरी भी कुछ भी नहीं है, साथी साथ जिस परसन से वो मिली है, वो भी कुछ भी नहीं है, और आगे इस बात को लेकर यहां पे वो अंदेशा जताती है, और वो अपील करती है उस परसन से, वो कहती है कि don't tell, they would advertise you know, यहां पे वो कहती है कि उनका जो पहचान है, वो किसी और को बताने के लिए वो नहीं कहती है, वो उस परसन को कहती है कि यह हम लोगों का जो पहचान है, वो इस संसार को नहीं बताया जाना चाहिए, वो किसी को नहीं बोले, क्योंकि यह संसार क्या करेगा, उनके नीजी जीवन को, दूसरों के सामने लाएंगे जो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है यहां पे वो कहती है कि एक अपील करती है वो उस परसंद से जिससे वो मिली है कि उनके उनका जो बेक्तिगत जीवन है वो किसी और के साथ साधा नहीं किया जाए क्योंकि वो नहीं चाहती है कि कोई उन वो लिखी है कि how dreary to be somebody, यहां पर कुछ भी होना, यहां पर जो somebody लिखा गया है, आप ऐसे समझ सकती हो कि somebody, इस संस में यहां पर बताई है कि वो person जिसके पास ख्याती है, जिसके पास अपना कोई पहचान है, जो लोगों के बीच जाना जाता है, यहां पर बताई है कि somebody होना या कुछ भी होना, वो कितना निरस है, कितना कासक्तियों कि उदासी से भड़ा हुआ है, और आगे यहां पर बताती है कि how public like a frog, यहां पर पबлиक लाइफ का जो तुलना किया गया है, यहां पर जो पबलिक लाइफ का तुलना किया गया है, वो frog से की है कि लोग परसिद्ध जीवन होता है कि वह जीवन जिसमें परसिद्धी हो या किसी के जीवन में जो पहचान होता है वो ठीक एक फ्रॉग के तरह है कि जैसे कि फ्रॉग जो है वो हर समय वो हर समय जो है वो टर्टराते रहता है यहां पर लिखा गया है मैं इसे पहले एक है मेड़क के जीवन से किया गया है यहां पर आपने पूरे जीवन में या पूरे समय तराते रहता है अपने अस्तित्य बारे में अपने उपस्तिती दर्ज करने के लिए आपना नाम लेते रहता है ठीक उसी परकार जहें पब्लिक लाइफ होता है कि जिसके जीवन में परसिद्धी है ख्याती है जो लोगों के बीच जाना जाता है उसे अपने अपना जो मौजूदगी है उसे दर्ज कराना पड़ता है उसे अपने बाड़े में बोलना पड़ता है उसे अपना परसंसा करना परता है तो ठीक उस मिढख के ही तरह है कि जैसे कि मिढख जो है जहां पर या जिस भी अस्थान पर मिढख रहता है वहाँ पर वो आवाज बड़े ही जोर से वो आवाज उत्पन करता है ताकि वो अपना उपस्थिती दर्ज कर सके वो अपने अस्तित्य के बाड़े में बता सके, हलांकि उसके आवाज को कोई सुनने वाला नहीं है, कोई उसके प्रति ध्यान भी नहीं देने वाला है, फिर भी वो अपने उपस्तिती के बाड़े में या जिस जमीन पर, जिस दलदली जमीन पर, तो यहाँ पर मैं आगे पढ़ता हूँ, यहाँ पर लिखा गया है, to an admiring bog, बॉग के बारे में जदी मैं बताऊँ, बॉग वेसा अस्थान होता है, जहाँ पर मिधक या वो दलदली जमीन, जहाँ पर मिधक आवाज उत्पन करता है, टर टराता है, और हलाकि वह आवाज उत् गया है, कि उन लोगों के बारे में यहाँ पर बताई है, कि जो लोग किसी को परसंसा करते हैं, उनको महतपूर्ण बताते हैं, और उनको काफी लोग सराहना करते हैं, तो यहाँ पर बताती है, इस बात को लेकर वह बिलकुल ही अपना राय देती है, कि अपने बारे में बा बाते करना अपना उपस्थेती दर्ज कराने से अच्छा है कि वह सांत रहें छुप रहें एकांत में रहें इस चीज़ वह जादा पसंद करती एह सबसे पहले यहां पे पपलिक लाइफ का तुलना किया गिया है फ्रॉद से किया गिया है छोays जब लडली जमीन होता है लोग अपने बाड़े में बात करते हैं, अपना वो परसंसा करते हैं, ताकि लोग उनके और ध्यान दे, जो कावितरी बिल्कुल भी नहीं चाहती है, कावितरी नहीं चाहती है कि वो अपने बाड़े में वो बाते करें, और लोग जो है, वो लोगों के ध्यान को अपनी और वो खीचे, so I hope कि या कविता आपनों को समझ में आई होगी, so thanks a lot and please also subscribe my channel.